हेलो बच्चों, आप सभी का स्वागत है इस यूट्यूब चैनल पे। जैसे कि आपको पता होगा, छत्तीसगढ़ माध्यमिक शिक्षा मंडल रायपुर द्वारा इस साल कक्षा 10वीं और 12वीं के लिए असाइनमेंट जारी कर दिया गया है। तो हम इस वीडियो में आपके असाइनमेंट नंबर 1 अगस्त माह का असाइनमेंट लेकर आए हैं। यह आपके कक्षा 10वीं और विषय हिंदी का असाइनमेंट है। यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो नीचे लिखे सब्सक्राइब के बटन को जरूर दबा दें। इस चैनल पर हम आपके असाइनमेंट के हर एक सब्जेक्ट से रिलेटेड वीडियो बनाएंगे और सभी वीडियो आपको आसानी से प्राप्त हो जाएंगे। इस वीडियो के माध्यम से आप अपने असाइनमेंट को और बेहतर तरीके से बना सकते हैं। तो चलिए इस असाइनमेंट की शुरुआत करते हैं। तो देखिए, आपके हिंदी असाइनमेंट में पहला क्वेश्चन क्या है देख लेंगे। प्रश्न पहला में है, निम्न पद्यांशों का भावार्थ लिखे। ये आपका पहला क्वेश्चन है। तो कितने हैं शब्द सीमा देख लेंगे। शब्द टोटल 4 अंक है, शब्द सीमा 75। तो इसका उत्तर आप लिख लेंगे। वीडियो को पॉज करके पहले लिखेंगे संदर्भ। संदर्भ ये सभी लाइनों को आप अच्छे से साफ और सुथरी हैंड राइटिंग में लिखेंगे। उसके बाद आ जाएंगे, ये आ जाएंगे। उसके बाद लिखेंगे प्रसंग लिखेंगे। प्रसंग के बाद फिर पूरे क्या लिखेंगे, व्याख्या लिखेंगे। इन सभी को एक एक लाइन को अच्छे से लिख लेंगे। यह हो जाएगा आपके पहले प्रश्न का आंसर। ओके, उसके बाद आते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड में। क्वेश्चन नंबर 2 में क्या दिया गया है देखिए। क्वेश्चन नंबर 2 में अ और ब दो प्रश्न दिए गए हैं। अ में क्या दिया गया है, पहले कवि ने चकवा चकई द्वारा किन मनोभावों को कविता में बताना चाहते हैं, यह पहला अ है। और ब में क्या लिखा गया है, मानसरोवर के कमल को स्वर्णिम कमल कहने का क्या आशय है। दो क्वेश्चन है तो इसको लिख लेंगे। उत्तर दूसरा का पहले का अ लिख लेंगे, ये पहले का अ है, इसको अच्छे से लिख लेंगे, तीनों लाइन को अच्छे से पैराग्राफ देके। उसके बाद पैराग्राफ एक लाइन छोड़ देंगे, उसके बाद लिखेंगे उत्तर ब, ये ब का उत्तर ये हो जाएगा। मानसरोवर के कमल में ओस की बूंदें पड़ने पर, इस लाइन को अच्छे से पूरे से लिख लेंगे। तो ये हो जाएगा आपके क्वेश्चन नंबर दूसरा का आंसर अ और ब। ओके, अब आते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड में। क्वेश्चन नंबर थर्ड में क्या बोला गया है देखिए। क्वेश्चन नंबर थर्ड में बोला गया है, नर्मदा का उद्गम अमरकंटक पाठ में वर्णित नैसिक सौंदर्य का किन्हीं चार बिंदुओं में वर्णन कीजिए। क्या बोला गया है, किन्हीं चार बिंदुओं में वर्णन करने के लिए बोला गया है नर्मदा के अमरकंटक पाठ से। तो चार बिंदुओं मतलब चार पॉइंट में हम वर्णन करेंगे। तो चार पॉइंट सबसे पहले उत्तर प-, तीसरा का पहला पॉइंट लिख लेंगे। तो ये हो जाएगा पहला पॉइंट। पहला पॉइंट को आप अच्छे से पैराग्राफ दे के लिखेंगे। ओके, उसके बाद आ जाएंगे सेकंड पॉइंट, दूसरा पॉइंट लिखेंगे। दूसरे पॉइंट में जलप्रपात, ऊंचे पहाड़ से खाई, इन सभी को आप अच्छे से लिख लेंगे। उसके बाद आते हैं नेक्स्ट थर्ड पॉइंट में, ये हो जाएगा थर्ड पॉइंट और ये हो जाएगा फोर्थ पॉइंट। इस प्रकार आपके क्वेश्चन 3 कंप्लीट हो जाएंगे। चारों पॉइंट को आप अच्छे से लिख लेंगे, हर एक लाइन को साफ और सुथरी हैंड राइटिंग में। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं क्वेश्चन नंबर 4 में। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 4 में देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 4 में क्या पूछा गया है, अमरेश्वर के कंठ से नर्मदा निकलती है, यह पंक्ति किस संदर्भ में कही गई है। ओके, तो इसका उत्तर लिख लेंगे, ये हो जाएगा उत्तर इसका, अमरकंटक के नर्मदा नदी कुंड में पूर्व में एक छोटा सा मंदिर है जिसमें शिव प्रतिष्ठित है। ये सभी लाइन को आप अच्छे से लिख लेंगे, ये हो जाएगा इसका आंसर क्वेश्चन 4 का। ओके, ये हो जाएगा क्वेश्चन 4 का आंसर। अब लास्ट आते हैं क्वेश्चन नंबर 5 में। देखिए हर असाइनमेंट में केवल 5 क्वेश्चन दिए जाते हैं।
अब देखते हैं क्वेश्चन फाइव। क्वेश्चन फाइव में क्या पूछा गया, प्रश्न नंबर फाइव में अपने विद्यालय के प्राचार्य को स्थानांतरण व चरित्र प्रमाण पत्र प्रदान करने हेतु आवेदन पत्र लिखे। क्या बोला गया है, स्थानांतरण प्रमाण पत्र और चरित्र प्रमाण पत्र लिखने के लिए बोला गया है एक ही पेज में। तो इसका हो जाएगा, ये लिख लेंगे आंसर, इसमें लिख लेंगे उत्तर डालेंगे, उत्तर फाइव, सेवा में लिखेंगे श्रीमान महो-, प्राचार्य महोदय, ये सभी को लिख लेंगे। बिलासपुर छत्तीसगढ़, आप जिस जिले से जहाँ से बिलोंग करते हैं वहाँ का अपना नाम लिख लेंगे, रायपुर लिख लेंगे, अंबिकापुर जहाँ से है। उसके बाद विषय में लिख लेंगे स्थानांतरण एवं चरित्र प्रमाण पत्र हेतु आवेदन पत्र। उसके बाद हर एक लाइन को अच्छे से लिख लेंगे। यदि आपके कक्षा में अ ब ख है तो खंड वाइज है तो कक्षा दसवीं अ लिखेंगे, ब लिखेंगे, यदि नहीं है तो सिर्फ कक्षा दसवीं ही लिखेंगे। उसके बाद इसको पूरे अच्छे से लिख लेंगे। ये हो जाएगा आपके स्थानांतरण और चरित्र प्रमाण पत्र के लिए आवेदन। उसके बाद लास्ट में लिखेंगे, लिखेंगे आपका आज्ञाकारी शिष्य, अपना नाम लिखेंगे और कक्षा दसवीं लिखेंगे। ये हो जाएगा आपका स्थानांतरण एवं चरित्र प्रमाण पत्र हेतु आवेदन पत्र। सो बच्चों, ये हो गया आपका असाइनमेंट कंप्लीट। अगले सब्जेक्ट के असाइनमेंट देखने के लिए आप मेरे चैनल पे जाके सीधे देख सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।